हलो आपरीबन वेलकम तो माई चैनल तो आज हम लोग सॉल्ब करेंगी होट की कोस्टिन्स को और यह अपना है चाप्टर सेविन अल्जेबरिक आइडेंटिटीटीज ओके और इसके पहले के जो भी वक्सिट है उसका वीडियो लिंक आपको मिल लिएगा डिस्क्रिप्शन ब पावर फोर माइनस 81 फाइंड दी मीन अप दी आपजर्वेशन तो हम लोग को यहां पर मीन निकालने का जो फॉर्मूला है यह हम लोग को जानना पड़ेगा और इस को सुन को हम बड़े आसाने से सॉल्प कर पाएंगे तो हमारे पास जो फॉर्मूला हुआ करता है मीन नि यहां पर नॉट करने वाले हैं एक्स प्लस थी यह हमारा होगे नंबर ऑफ अब्जर्वेशन तो यह हमारे पास दिया हुआ है एक्स तुदी पावर फोर माइनस 81 राइट हम यहां पर भैलूस पूट कर लेंगे हमारा मीन निकल लेगा तो आई हम भैलूस को पूट कर लेत हैं तो सम और पास है एक्स तुदी पावर फोर माइनस 81 और यहां पर नंबर ऑफ अब्जर्वेशन हमारा है एक्स प्लस थी तो यहां पर नॉट कर देते हैं एक्स प्लस थी अब हम क्या करेंगे ना यहां पर जो हमारा नुमिनेटर में है इसको फैक्टराइज करने वाले हैं तो हम इसको सिंपल सा लिख सकते हैं एक्स तुदी पावर टू और इसका हम फिर से पावर कर लेंगे टू ठीक है और यहां पे जो हमारा 81 है इसको हम लिख सकते हैं 9 तुदी पावर टू अभी हमारा एक्स प्लस नाइन ठीक हो जाएगा और अभी हमारा जो डेनोमेटर में है वो as it is रहेगा यहां पे कोई भी change ने होने वाला है तो आप इसको break किजिए यहां पे देखिए आपका क्या हो जाएगा यह हो जाएगा x square plus 9 ठीक है आनि a plus b किये फिर आप करने वाले है a minus b that is a square आनि x square minus 9 ओके अभी आपका diameter में same रहेगा no change होने वाला है कोई भी change ने होगा चलिए अगला step फिर से आप देखिए आप यहां पे क्या करने वाले हैं अभी x square plus 9 तो आपका रहेगा यहां पे कुछ भी change नहीं हो सकता लेकिन यहां पे आपका change हो जाएगा यह क्या होगा आप इसको लिख सकते हैं x का square और यह 9 है इसको आप लिखेंगे 3 का square राइट और यह bracket से बंद कर दिजिए अभी आप आपका a square minus b square यहां फिर से चलेगा तो आप उसको ले लिजिए और denominator में आपका x plus 3 अभी रह जाएगा आगे देखिए अगले step में आपका यहां पे हो जाता है x square plus 9 और यह bracket से आप ले लिजिए यहां पे लिखेगा a plus b into a minus b तो a के position पे x है b के position पे 3 है तो x plus 3 लिखिए औ और फिर यहां पे multiply में लिखिए x minus 3 ओके आने की a minus b और आपका denominator में है x plus 3 यह आप रहने देजिए आप देखिए आपका यहां से cancel out हो रहा है यहां पे 1,2,3 terms है और यहां पे लिखिए x plus 3 और यह x plus 3 आपका cancel हो जाएगा तो आपके पास बचेगा क्या यहां पे आपके प हमको निकालने बोला गया था मीन और हो हमारा मीन यहां पे निकल लाता है बड़े आसाने से ओके तो हमारे पास second question है कहता है the area of a circle is given by the expression यह हमारे पास है pi x square plus 10 pi x plus 25 pi find the radius of the circle हमको यहां पे circle का radius निकलना है तो आप सभी को पता है कि circle होता है अपना इस तरह से यह देखिए ह हुआ करता है और इसमें जो हमारा बीच का point होता है उसका यह हम Center कहते हैं ठीक है और यहां से जो सेंटर है और यह जो circumference से इसकर डिस्टेन्स को में लोग आहर कहते है यह radius हुआ करता है अब इसका area होता है उसका formula हमारे पास हुआ करता है pi r square यह आपको पता होगा ठीक है यह हमारा area हुआ करता है कि इसका circle का तो अभी हम इसी formula का यहाँ पर यूज करेंगे radius निकालने के लिए चुकि हमको यहाँ पर radius निकालने के लिए का गया है ओके तो हम लोग यहाँ पर note करते हैं given that area of the circle is this हम यहाँ पर implies लेंगे और area का formula हुआ करता है पाई r square और r का है तो radius है तो आगे देखिए हमारे पास यहाँ से पाई common हो जाता है पाई को common कर लेते हैं यह हमारे पास x square बच रहा है और यह हमारा हो गया 10x चुकि पाई को ले लिया है और यहाँ पर हमारा बच जगा 25 हमने पाई को बाहर कर लिया है तीनों ही टब में पा पाई था अब देखिए यह जो पाई है और यह पाई से पाई हमारा cancel out हो जाता है तो हमारे पास अभी बच क्या गया ना यहाँ पे left side r square और right side हमारे पास बच जा रहा है x square प्लस 10 x और प्लस में 25 तो इसको हम थोड़ा सा यहाँ पे simplify करेंगे आने कि इसको हम set करेंगे identity पे तो यह हमारा कैसे होगा यह हमारा हो जागा x square प्लस हम यहाँ पे लिखेंगे 2 a b a के जगा पे x और b के जगा पे हमारा 5 हो जाएगा चुकि यहाँ पे 25 है तो इसको हम की तरह काम करेगा आब यह हमारा क्या हो गया हमारे पास अ चुक है इसको हम आप यहाँ पे ले कर चलेंगे r square अब देखिए हमारे पास दोनों तरफ r square है तो हमारा जब square है आने की power same है तो हमारा base हमारा equal होगा तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे therefore r equal to r is equal to x plus 5 वो क्यों चोकि हमारा यहाँ पे power same है तो base हमारा भी equal होगा तो हम यहाँ पे लिखेंगे hence radius is equal to this तो हमारा final answer यहाँ पे hence radius of the circle is equal to x plus 5 यह हमारा क्या हो गया ना answer ठीक है